कि छंद करेंगे आपको पता है बाहसा कि सुंद्रे में अलंकार ओर चंद होगा वोतमें तब है तो छंद देख लेते हैं कि आयरे तब बहुत आते हैं एक्जाम में तो छंद के अंगों में आपने पैचानना है वरन क्या होता है मात्रा यती तुक चरण और गण में आपनों तो सब से पहले व न क्जान जासे है काः खा गाःत्त है फिर मात्रा मात्रा में चोटी मात्रा या बड़ी मात्रा जैसे हैं हाले लेते हैं यह तो लगूह और यह गुरूर तो यह मात्रा यह भड़ी भड़ो गुञ किनों होता है जब आप लिखते जाते है तो आप बरेक की जडरुदरद होती है न हुआ ग्होarreद इस कोमा रुकना फुल्स्ट वॉर्ण विराम यह इन सब को यती कहते हैं जब बहुत किसी से वाक्ते वह आप कुछ टाइम के लिए रुखते हैं या पुछ टाइम के लिए रुखते हैं उस रुकने कर भी पारहे ज़ाखते हैं यह तुक बंदी लॉफ्नीट्बट्ट जितने भी सोंगे आपके तुक्ष बंधी है तो रूब भूप सेम साउंट है ना रूप भूप इंगलिस में यदे मैं इसकी आपने चेक करना है तो आपका इस्टेंज आता है उसमें तुक बढ़ी समझ में तुक बंदी लास्ट बंदी की सिव लाइन का लास्ट वर्ड जो उता है यह उसमें तुक बंदी है फिर बेटा चरण जैसे आपके एलेक्षन होते हैं चार चरण में भी आरेक्षन हुए चरण का मतलब हो गया बाग है पार्ट इंग्लिस में यह जो दो आया यह जो दो लाइने है चरण कितने हैं इसके एक चरण तो यह एक चरण एक यह चरण एक यह चरण तो चरण मींस पा जितनी मातराओं उप्थियान उसको गण बोलते हैं जहाँ तीन मातराओं का समावेश उसको बोलते हैं गण किसी सब्द में तीन मात्रायों नाके ये वण वण तो टैको बताता है और ये बताता legitimate लगू और go बुरू शोटी मात्रा और बुरु बड़ी मात्रा पिन्यति आपको पता है कहीं भी रूकना पुर्ण विराम अर्ध वराम फुल्ट्रोप कुछमा जो भी है तो यह तुकबंधि लास्ट लाइन का एक लाइनला वोत गोगीर और गनपर हो इंव निकालने आते हैं ये ये इतने इंप्रोटन्स है नहीं इसमें मात्रा निकालनी आती है कि भई इसमें कितनी मात्रा है जैसे ये गाजा है भई ये क्या है तो आप बताएंगे दोहा है सोटा है बरवे है उलाला है क्या है और वो देखेंगे मात्राओं का ग्यान ही चंद है बेटा तो आप देखो क्या है जैसे सम मात्रिक है तीन वा से विशम हो और विशम मात्रिक में बेटा सारे ही विशम हो एक जंद होते हैं तीन बगर करते हैं सम्मात्रिक सम्मात्रिक में बेटा मात्रा ही सम होगी अर्द सम्मात्रिक में अधी सम होगी और अधी विशम मात्रिक होगी और विशम मात्रिक में तो सारी मात्रा है विशम ही हो तो मघ्र रूर क्छंद तो और चारो ज modeled कर ना अपने प्रीक चारो गीत हरी गीतिका वह कै По फोलेंगे चारो जारी गीता्य और और है यह आपका संहाथ हो प्रिक्व सहब्ड़ हो हो झार से चोपाई चोपाई में एक लिए टक किन凌 सब्सक्ति फ़निवी यानि 24 मात्राई हो इसमें जो ये दो अधिया घ्राने ये जो हुए यदि ये चुपआई है तो इसमें 16 मिलेंगी, एक में, इतने में 16 मिलेंगी ये गीतिका है तो गीतिका में 26 मिलेंगी यह हरी तो 28 मिलेंगी तो आपने क्या याद किया चारो भीत हरी गीतिका तो चा मेंज चोपाई चोपाई नहीं 16 रो मेंज रोला रोला मेंज 24 और फिर गीतिका मेंज 26 और हरी गीतिका हुए 28 तो कैसे सिक्वेंस बना सम्मे 16 याद रहे जाएगा तो यह तो मात्राइए बेटा निकाल नेगे इसको भी मात्राइटी नहीं की फिर अर्दसम मात्री इसका मतलब है आद दे संग और आदे विशंग तो इसमें दोहा तो है बेटा 13 से 11 इसका मतलब है बेटा पहली और 30 रे चरन में तो चरन थे ना या इसक इसका मतलब यदि ये दोहा है तो इस पहला ये है दूसरा ये है तीसरा ये और फॉर्थ ही ये इसका मतलब है पहले और तीसरे में तेरा मिलेगे इस पहले और इस तीसरे में या उपर नीचे जो है इसमें तेरा मात्राइए होगी और तेरा का मतलब तेरा इसमें तेरा इस और मात्रा ही निकालने लगे हम इसकी ठीक है और इसकी मात्रा बन गई 13 और यह बन गई 11 तो तुम समझ जाना बेटा 13 11 कि इसमें आती है तो यह बन गई तो फिर आपने बता देना मात्रा गिन के एक सखीद लगेगी मात्रा गिन में वह यह वह है फिर सुर्टा में बिटा 11 पहले में पहले और तीसरे में 11 और दूसरे और चुट्थे में 13 अब यहां कन्फ्यूजन होगा आप सोचेंगे दोहा कौन से है तो तुमने समझ ना जो छोटा है वो बड़ा है देखो छोटा जो होता है वो बड़ों को सम्मान देता है और जो बड़ा है वो छोटा है क्योंकि जो बड़ा होता है वो छोटों को सम्मान देता है यदि बड़ा भी तब तक बड़े तब तक ही बड़े र पहले चोट्ड़ और बड़ो प्रैफरेंस देते हैं तो कलियर होगै ना यानि कि 2 हा चोट्ड़ा है लेकिन बड़ो को प्रैफर करेगा यानि 13 पहले आएंगे और सुर्था बड़ा है तो उसमें चोट्ड़ा आएगा तो मुझे लगता है दोहा और सोल्टा में कलियर हो गया तेरा ग्यारा ग्यारा तेरा ठीक है अच्छा वई अब बर्वे में बारा साथ यानि पहले मैं अर्थी सरे में बारा बारा अर दूसरे अर चोथे में साथ साथ और उल्लाला है बेटा पंदरा तेरा यानि पहले तीसरे में पंदरा और हम या कि या यह जाए न तो है तो यह यानी कि यानी कि दो है के तो तो यहां क्या राला लगा लो खीक है 13 11 यानि और रोला के कितने हैं तो जहां 13 और 24 पलस हो जाए ना यह बहुत कम आफता वाइसे वो कुंडलिया बनेगा यह थोड़ा सा दिफिकल्ट बन जाएगा लेगन जाएदा होंगे वो कुंडलिया है दोहा और रोला के मिला के कुंडलि यानि रोला यह रहा है का गया यह रहा लोला चोबीस है और उल्ला पंधरा पंदरा और तेरा तो यह दोनो मिलके बनेगा च्छाप्या जाधत कराते हैं यह यह फिक है तो आप निखाओ दें हमार मात्र ही निकालेंगे ना ए देखो छोटा यदि देख को मात्रा लगए य तो पावन में वाई तीन, तने में भी तीन, संकट में देखो एक सैवर एक अंग, दो, तीन, चार, पाँछें, दो, आट, नो, दस, ग्याडा बादा, तो पहले आगे तेरा, बस तेरा आते ही समझाओ, बस पेट्टा को होगा है, आपके जाने की चुरूत ने, एक सेकिन बड़ी मात्रा है, ना, दो, एक, बड़ी मात्रा है, है ना, दो, एक, गिन ना, दो, चार, तो अच्छें, दो, आठ, दो, दस, अरे, ज्यारा, तो बेटा बिल्फुल ठीक होगे, तो आपके, और ये निकालना भी आपको आ गया, है ना, तो एक बार देखेंगे, चंद क् मात्रा, यती, तुक, चर्ण, गान, और फिर मात्रिक छंद के तीन पार्ट है, सम मात्रिक, और सम मात्रिक, और विश्व मात्रिक, सम में बेटा वस, चारो गीत हरी गीती का, चारो गीत हरी गीती का, चा से चुपाई, शोला है, रो से रोला चोबिस है, गीती से गीती का च यह याद रखने हैं आपने इमार बोलो दोहा सुलता बढ़ रहें उलाला विसम मात्रिकं में कुंडलिया रूला कुंडलिया दोहा प्लस रूलाय निदोहा के मात्राइन आएंगे और रोला और वेटा चप्या में रोला भी ए ठीक है ठेंक झाल झाल